अब इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ आपको मैं क्लियर करने वाला हूँ कि आपने ज़िंदगी में ये नहीं सोचना कि mean या एवरेज ही सब कुछ है। Whenever we have to deal with the big data और सेंटर को हमने देखना तो mean ही लेना है, इसके अलावा कुछ नहीं लेना। ऐसा नहीं है। There are few limitations when you are dealing with mean, और दो इसमें से जो इंपॉर्टेंट limitations हैं वो मैं आपको समझाता हूँ बाकायदा और उसको हम देखते हैं। यहाँ पे अगर आप गौर करें, मेन लिमिटेशन ये है mean की या एवरेज की कि जब हम mean लेते हैं ना तो that is, मैं यहाँ पे लिखता हूँ limitations. तो पहली लिमिटेशन ये है कि ये सेंसिटिव है, सेंसिटिव टू आउटलायर्स। जब आप आउटलायर्स को देखते हैं तो मीन्स जो है वो सेंसिटिव होते हैं आउटलायर्स की बेस पे। मिसाल के तौर पे अगर किसी चीज़ का mean सेंटर में है ना, ये mean आपका अगर एक आउटलायर आ गया तो ये इस तरीके से हो जाना है, यानी कि एक वैल्यू ने पूरे के पूरे mean को खींच के दूसरी साइड पे कर देना है। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता होता हूँ अक्सर औकात, अगर आपके पास ईदी मिली है दस रुपये, बीस रुपये, तीस रुपये, इनकी एवरेज क्या आई थी? इनकी एवरेज थी दस, बीस और तीस, ये आते हैं साठ बाई तीन, बीस आ गए, ये इसकी एवरेज है। अब हम इसको देखते हैं इनके अलावा अगर हम एक और वैल्यू इसमें ऐड करें, बीस तीस जमा दो सौ, अब आप मुझे बताइएगा ये कितना बनता है? ये बनता है दो सौ साठ डिवाइडेड बाय चार और राउंड अबाउट ये इसकी एवरेज बनेगी चार छः बार चौबीस, दो चार पाँच बार बीस, पैंसठ। कहाँ पे बीस और कहाँ पे पैंसठ, सिर्फ एक नंबर की वजह से ये सारे का सारा मूव होके राइट साइड पे शिफ्ट हो गया। And this is why you need to be very careful whenever you are dealing with these kind of data sets. अब आपने देखा कि ये सारे का सारा राइट पे शिफ्ट हो गया और एक आउटलायर की वजह से ये बीस से पैंसठ पे चला गया। मिसाल के तौर पे अगर हम इसे ड्रॉ करें, अगर बीस यहाँ पे था तो पैंसठ इसका सेंटर यहाँ पे बन जाएगा और बीस कहीं पे दूर रह जाएगा। लेकिन अभी भी चार वैल्यूज़ हैं, लेकिन इस पैंसठ जो है ये दो सौ की वजह से यहाँ पे पैंसठ पे आ गया, यानी कि इस जगह से mean आपका शिफ्ट हो गया और ये सारी की सारी आपकी डेटा की सेंस को ही ख़राब कर देगा। So you need to be very careful when you are dealing with mean. Average के साथ ये मसला होता है। और mean जो है ये हमेशा आपको फुल स्टोरी नहीं बताता कि ये नहीं है आपके डेटा के बारे में हर एक चीज़ आप सिर्फ एवरेज की बेस पे देख लेंगे कि जी एवरेज हमें पता चल गई है, हमें हमारे पास फुल स्टोरी आ गई। ऐसा नहीं होता। It doesn't tell you the whole story, ठीक है। और अक्सर औकात ये एक्यूरेट भी नहीं होता। So you need to be very careful when you are dealing with mean. आपको सिर्फ और सिर्फ सेंटर नहीं देखना होता, you need to check the dispersion, you need to check the distribution of data के डेटा कैसे फैला हुआ है, and there are some other things as well. तो इस वजह से जब भी आप mean को देखें, ये एक अच्छा टूल बॉक्स है, but this is not everything about your data, this is just the starting point. और स्टार्टिंग पॉइंट अक्सर औकात ख़राब भी होता है। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता होता हूँ, अक्सर औक़ात जब आप पाकिस्तान में या घर से बाहर स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं या अपने ऑफिस में जाने लगते हैं, तो सुबह सुबह आपकी जो गाड़ी है वो अगर अल्लाह ना करे ख़राब हो जाती है, सो प्रॉब्लम क्या होती है, आपको कोई अल्टरनेट तलाश करना पड़ता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपका सारे का सारा दिन सिर्फ उस एक वजह से ख़राब गुजर रहा है। इसका मतलब ये है कि सुबह स्टार्टिंग पॉइंट में कोई मसला हुआ, it's fine, you can find an alternative, और अपने आप को काम रखेंगे तो सब कुछ ओके होगा। लेकिन अगर आप उसी को सर पे सवार रखेंगे कि यार सुबह सुबह पता नहीं किन्ने देख लिया, नज़र ही लग गई, काली बिल्ली राह कट गई या समथिंग लाइक दैट, किसी ने कुछ किया है, पाकिस्तान में ये भी बहुत होता है ना, बहुत लोगों ने कुछ किया हुआ है, सो उसकी वजह से अगर आप अपने सर पे ले लेंगे तो सारा काम ख़राब हो जाएगा। You need to be very careful. ये एक छोटा सा स्टार्ट था, यहाँ पे अगर आपको लगा कि डेटा सही नहीं चल रहा है या आपका पूरे दिन के लिए इसमें कोई ख़राबी पैदा हो रही है, ignore it, you need to find another alternative. यही चीज़ अगर आप रखेंगे अपने माइंड में तो mean आपको हेल्पफुल साबित होगा, ठीक है।